हलो दोस्तों, स्वागत है आप से भी का इक नीव वीडियो में दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने मुलें अगर आप लेप्लोप यूज़ करते हैं तो उसमें दोस्तों कोई भी आप एप्लिकेशन को नको अप इनिस्टॉल कैसे कर सकते हैं चली जानते हैं इस वीडियो में सबसे पहले दोस्तों आपको जो भी अप्लिकेशन इनिस्टॉल करना है उसको दोस्तों आप Chrome ब्राउजर या फिर कहीं से भी उसको डाउनलोड कर ले जैसे मैंने यहाँ पर एक सबसे फहले ह यहाँ नसमार हैं आपको बताते हैं पूरा प्रोसेस कैसे इनिस्टॉल किया जाता है तो सबसे पहले किमेरे अपने मेने आपर आफार दोस्तों यहां मैंने देख सकते हैं यहां पर download वाले से ही application डाउनलोड करके रखा है जैसे यहां पर हम फोरके वीडियो डाउनलोडर है को हम इन इस्टॉल करना चाहते हैं इसके लिए दोस्तव यहां पर और दोस्तों के फिर से next बोला जाएगा तो यहां पर आपको next कर देना है और यहां पर आपको term and condition जो है apply यहां पर click करके यहां से next कर देना है next करने के बाद दोस्तों फिर से next करने के लिए बोला जाएगा यहां से next करके यहां से install वाले बटन पर click कर दें जैसे आप install वाले button पिकली करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारा जaw application हे वो इनिस्टॉल होना चालू हो चुका है अब दोस्तों यहाँ पे install होने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं कि install थोड़ा ही time लगएगा उसके बाद दोस्तों आपका तुरंट इंस्टॉल होने के बाद यहां पर देख सकते हैं फीनिस यहां पर आपको option आएगा तो ok देख सकते हैं shortcut बनके यहां पर हमारा desktop साइट पे भी आगया है तो इस तरह से चाएं दोस्तों कोई भी application को कर सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दिएगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा ऐसी और वीडियो देखने के लिए धन्य बाद